आपका घर जहाँ है, जिस गांव में है, वही सबसे अच्छा घर है, वही स्वर्ग के समान है। आपका परिवार जहाँ सुरक्षित है, वही सबसे दुनिया की सुंदर जगह है। मैं हूं RD ROSHAN और आप सुन रहे हैं ऐसे विचार जो बदल दे ज़िंदगी। मैं आपको एक कहानी बताता हूं। एक बार की बात है, मैं कहीं जा रहा था, जिसे आप दुनिया का, भारत का एक बहुत ही सुंदर जगह मानते हैं, जहां प्रकृति अपनी सुंदरता बखूबी बरसाए हुए है, जहां की सुंदरता देखकर हृदय आनंदित हो उठता है, उस जगह की बात करते हैं जहां के पर्वत, जहां की झरनाएं सबके दिल को मोह लेती है। आप सही अनुमान लगा रहे हैं, हम बात कर रहे हैं कश्मीर की, जिसकी सुंदरता प्रत्येक के दिल को मनमोहित कर लेती है। एक बार की बात है, मैं एक आदमी से मिला जो कश्मीर में रहता था और मैंने पूछा, आप तो बहुत ही सुंदर जगह पे रहते हैं जहाँ चारों तरफ हरियाली है, जहाँ सुंदरता काफ़ी है और भारत का स्वर्ग भी कहा जाता है। लेकिन उस व्यक्ति की बातों को सुनकर आपको बहुत ही आश्चर्य महसूस होगा। उसने हम कह, उसने हमसे कहा कि आप जिसे स्वर्ग मानते हैं, वास्तव में धरती का नरक वही है। मैंने पूछा कैसे? सभी लोग तो कश्मीर में रहना पसंद करते हैं, वहाँ की सुंदरता, यहाँ तक कि वहाँ के लोग भी बहुत खूबसूरत होते हैं, आकर्षण कर, आकर्षित करने वाले होते हैं। कहा ऐसी बात नहीं है, हम लोग कश्मीर में रहते तो हैं और किताबी अक्षरों में जिसे स्वर्ग माना जाता है, वास्तव में मेरा जीवन एक नर्क बना हुआ है। आप लोग तो हमसे बेहतर जगह पे रहते हैं। तो मैंने पूछा कैसे? तो उन्होंने बताया कि आप जिस जगह पे रहते हैं वहाँ आपको मरने का भय नहीं लगा हुआ रहता है, लेकिन हम लोग जहाँ रहते हैं वहाँ प्राकृतिक सुंदरता तो है, लेकिन हमारे परिवार के लोग हमसे कब बिछड़ जाएंगे इसका अंदाज़ा तक नहीं है। तो मैंने पूछा कैसे? तो उन्होंने बताया कि वह एक ऐसा क्षेत्र है जिसमें सुंदरता होते हुए भी अगर हम किसी आतंकवादी की मदद करते हैं तो दो चार दिन महीने में पुलिस वाले मुझे खोज कर गोली मार देंगे, और अगर हम पुलिस वाले की मदद करते हैं तो वो आतंकवादी मुझे गोली मार देंगे। और हम लोग हमेशा भय में ही जिंदा रहते हैं, कब किसके साथ क्या घटना दुर्घटना हो जाएगी। लेकिन आप जिस परिवेश, जिस क्षेत्र में रहते हैं वहाँ ऐसी दुविधा नहीं है। कहने का मतलब ये है कि जिसे हम सुंदर या अच्छा जगह मानते हैं, जिसे हम बेहतर समझते हैं, वास्तविकता ऐसी है नहीं जब उससे हम रूबरू होते हैं। इसलिए आप जिस जगह, जिस परिवेश, जिस क्षेत्र में रहते हैं, जहां आपका परिवार, बच्चे सुरक्षित हैं, वही दुनिया का स्वर्ग है और उसी में संतुष्ट होकर अपने जीवन को खुशहाल व्यतीत करना चाहिए। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।